हाई गैस वलकूम बैक आपका अपने चानल पे बहुत ही ज़्यादा स्वागत है गैस आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आइफोन 11 के टॉप न्यू फीचर्स के बारे में जो कि आपको आइउस 18 की अपडेट में देखने को मलने वाले हैं तो मैंने फाइनली आइउस 18 को अफिशली अपने आइफोन 11 पे इंस्टॉल कर लिया है अब देख सकते हो 18 का जियो नया लीटेस्ट अपडेट है इस पे इंस्टॉल हो रखा है बात करें बैटरी हेल्थ की और बैटरी बैक अप की बहुत ही ज़्यादा इमेजिंग है बैटरी बैक अप और बैटरी हे लोगी तो यहां पर आपको पने चानल को जो सब्सक्राइब कर लेना अगर आप यह आइफोन 11 को यूज कर रहे हो यहां बाइप करने की सोच रहे हो और आपको भी इसे अपडेट करना है तो इन फीचर्स के बारे में आपको जुरूर पता होना चाहिए तो सबसे पहले ग आपकोन को कंट्रोल को अड कर सकते हो वो उसराइप ली थोड़े करे गए हैं लॉक्स के आइकम्स जैसे यहां पर लॉंग प्रेस करूंगा मैं कस्टमाइब कर के लॉक्स में पर चलते हैं तो यहां आप देख सकते हो माइनस का option दिया गया है माइनस के उपर टैप करके आ तो यह सारे controls हैं जो कि आप directly single tap करके enable कर सकती हो और यहां सकती आप किसी भी application को भी add कर सकती हो सबसे पहले उसको आज shortcut create करना पड़ेगा application को open करने के लिए उसका icon आप अपनी lock screen की उपर setup कर सकते हो किसी भी application को launch कर सकते हो directly अपने lock screen की उपर से तो जैसे कि मैं यहां पर shortcuts के जो icons हैं controls हैं उन्हें आप add कर सकते हो तो यहां से आपको controls यह सारे के सारे देखने को वर जते हैं camera से related clocks के related connectivity से related toggles दिये गये हैं display के brightness और साथ में यहां पर dark mode light mode के बारे में और साथ में music haptics का भी icon दिया गया है जिसके साथ आप अपने haptics को enjoy कर पाओगे अपने music को सुनने के time पे उसके बारे में पी एक अलग से वीडियो में upload करूंगा अपने channel पे तो यहां पर कुछ और accessibility से related controls दिये जाते हैं remote का है shortcut का है sound का है translate unlimited यानि की customizations आप अपनी lock screen की उपर कर सकते हो तो आपको कैसा लगा यह iPhone की lock screen का नया feature मेरे को comment करके जरूर बताना second number की change करा गया है वो है control center control center की look को totally change कर दिया गया है तो यह है control center आप देख सकते हो सबसे top की उपर दो icons दिये गए है plus का और shutdown power of का जैसे ही मैं यहां पर plus के button पर tap करूंगा तो आप यहां से किसी भी control को add कर सकते हो add control की option की उपर tap करो और यहां से आपको सारे controls देखने को मल जा जाते हैं जो कि आपको वहां पर lock screen पर देखने को मलते थे उसके इलाबा कुछ और नए controls हैं जैसे कि connectivity, brightness और text के size से related यह सारे का सारे unlimited controls दिये गए हैं यह सारे accessibility के features हैं जो कि आपको settings में देखने को मलते थे वो सारे accessibility के features आपके control center में add करे गए है iOS 18 के update में और जैसे ही मैं यहां पर swipe up करता हूँ तो unlimited controls को add करने की option दी गई है आप बिना रुके किसी भी icon को किसी भी control को setup कर सकते हो सबसे मज़िदार बात यह है कि आप इनको rearrange कर सकते हो size को छोटा बड़ा कर सकते हो जैसे कि मैं यहां पर इसे long rest करके रखूँगा इसके control को मैं यहां से कुछ इस इसे यह काम करता है और यहां पर आप इसे कहीं पर भी place कर सकते हो कुछ इस तरीके से आप इने rearrange कर सकते हो और जैसे ही मैं यहां पर swipe up करूँगा तो यहां पर आपको देखने को मल जागा music का control और साथ में यहां पर कुछ basic controls देखने को मल जाते हैं airplane mode, air drop, wifi, mobile data, bluetooth और power, hotspot VPN के controls वगेरा आपको control center में ही देखने को मल जाते हैं और जो shutdown का button है वो किस काम आता है जैसे मैं यहां पर tap करूँगा आपको यहां पर देखने को मलेगा कि आपका जो device है वो directly यहां से power off कर सकते हो अब आपको अपने यह button को प्रेस करने के ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो प्रेस में AI intelligence को add करा गया है जिसके साथ आप किसी भी emoji को create कर सकते हो और अपनी photos में से किसी भी useless object को remove कर सकते हो तो यह features हैं काफे जदा interesting बना देते हैं iOS 18 के update को उसके बाद आ जाते हैं थर्ड नबर के उपर आपकी home screen home screen में सबसे बड़े changes करे गए हैं अब तक के iOS के update में जैसे कि मैं यहाँ पर edit के button पर tap करूँगा और यहाँ पर आपको customize का option देखने को मल रहा है customize की option एक new option add करी गई है जैसे यहाँ पर tap करोगे आपको यहाँ पर small और large का देखने को मल जाएगा icon जैसे large के उपर shift करूँगा आपके icons large हो जाते हैं बड़े हो जाते हैं और जै अगर आपको dark mode चाहिए dark applications चाहिए तो आपको dark के उपर tap करना है जैसे dark को select करोगे अब आप देख सकते हो आपकी जो सारी applications है वो यहाँ पर dark में shift हो जुकी है अगर मैं यहाँ पर light के उपर tap करूँ तो यहाँ पर आप देखना कि यह जो application है light में original color में अब आपको देखन को मल जाती है जो कि आप यहाँ से change कर सकते हो अपने colors को change कर सकते हो blue की उपर देकर जाओंगा तो blue में यह सारे icons जो है वो create करतेगा तो इस तरीके से आप अपने home screen को ऐसे setup कर सकते हो तो जैसे कि यहाँ पर फिर से मैंने इसे default की उपर set करना है तो customize की उपर tap करो और आप देख सकते हो अब आपकी सारी applications वैसी ही आपको देखने को मल जाएंगी चलिए एक बार हम dark mode में shift करते हैं तो dark mode के उपर मैंने tap किया और आप देख सकते हो home screen की appearance बिल्कुल totally change हो चुकी है तो इनके जो icons हैं एक तरह के आपको 3D look provide करते हैं dark mode में पूरी theme ही आपके iPhone की change हो चुकी है fully modified कर दिया है iOS 18 के update को अपने iPhones के लिए उसके बाद बात आती है call recording के feature की call recording का feature भी आपको iOS 18 के update में receive होने वाला है तो वो आने वाले beta updates में Apple उन्हें introduce करेगा इस first वाले beta में अभी Apple ने उसे introduce नहीं करा है तो आने वाले updates में ज़रूर वो लेकर आने वाला है call recording का feature उसके बाद यहां पर आप अपनी photos की application पर जंप करोगे तो आपको इसमें fully तरीके से नया interface देखने को मनने वाला है तो यहां पर आप देख सकते हो यह जो icons है totally change कर दिये गये है इनकी placement को change कर दिये गया है वो recently viewed का भी option दिया गया है recently saved का भी option दिया गया है तो यहां से आपको कुछ इस तरीके का नया interface देखने को मनने वाला है अगर आप यहां पर swap करोगे आपके सामने favorites album आ जाती है अगर आप यहां पर जाते हो customize की वह टैप करते हो तो आप अपने photos को customize कर सकते हो अपने हिसाब से जहां पर भी आपको चाहिए तो यह जो photos का interface है आपको कैस लगा मेरे को comment section में जुरूब बताना उसके बाद सबसे main बात है आपकी photos की application में editing तो यहां पर आप देख सकते हो यह है इसका interface editing के लिए तो जैसे मैं यहां पर single tap करूँगा अब आपको इस photo का preview देखने को मल जाएगा तो यह है adjustment का option edit के उपर tap करो और यहां पर यह है इस इसका नया interface editing का और यहां से जब आप dark mode में shift करते हो तो आपको iOS 17 जैसा interface देखने को मलता है बट जब आप light mode में shift करते हो तो तब आपको एक नया सा interface देखने को मल जाता है इस update में तो यह जो editing का features हैं आपको कैसे लगे मेरे को comment section में जरूर बताएं उसके बाद आपको एक new application देखने को मलती है passwords की passwords की एक new application अपल ने release करी है इस update में जिसमें भी आप अपने आइफोन के सभी passcode को एक ही application में save कर सकते हो उसके बाद आपकी जो iMessage के application है उसमें भी काफी बड़े changes करे गए हैं आप अब किसी को भी text message send कर सकते हो via satellite satellite के through आपका जो message है उस person को चला जाएगा मानलो आपके पास कोई भी mobile data नहीं है बट यह जो feature है only आपको iPhone 14 और 15 series में देखने को मलने वाला है और साथ में जब आप यहां पर किसी भी contact को message send करते हो तो उसके साथ आप किसी भी message को highlight करके send कर सकते हो highlight के लिए आपको यह कुछ effect देखने को मल जाते हैं तो अल करते हो और काफी attractive सा message आप यहां पर send कर सकते हो और यहां पर आप मेरे iPhone की home screen देख सकते हो कोई भी application अब आप कहीं बर भी move कर सकते हो जैसे कि मैं यहां पर इन applications को यहां पर रखना जाता हूं तो यहां पर कुछ इस त्रीके से मैं अप्लिकेशन को कहीं पर भी move कर सकता हू अप्लिकेशन को टोटली चेंज करा गया है यहां पर आप देख सकते हो इसका इंटरफेस आपको कुछ इस त्रीके का देखने को मलेगा सारे जो आइकॉन्स है उनको rearrange कर दिया गया है कैमरा यहां पर आ गया है पहले आपको bottom पे देखने को मलता था अब आपको यहां पर देखने को मल रहा है sensibility के नीचे I hope आपको यह वीडियो पसंद आई होगी यह थे iPhone 11 के top features जो की आपको iOS 18 के अपडेट में देखने को मिलने वाले हैं अगर आप इसे अपडेट करते हो I hope आपको यह वीडियो पसंद आई होगी so मलते हैं guys अगले वीडियो में so thanks for watching